किसान साथियों, ये है Mahindra Arjun novo 605 D I four by four मतलब चार फोर व्हील ड्राइव का ये ट्रैक्टर है। ये देखिए शानदार लुकिंग ट्रैक्टर की टिपिकल novo के ग्राफिक्स दिए गए हैं। आगे और पीछे बीच में इंजन के साइड में बड़ी बड़ी जालियाँ दी गई हैं, जिससे कि आपका इंजन हीट ना हो, उस पर हवा रेडिएटर के माध्यम से अच्छी तरह से जाए। छः साल की वारंटी दी जा रही है कंपनी की तरफ से। 400 घंटे का सर्विस अंतराल है, जो कि नॉर्मल ट्रैक्टर्स में 250-300 घंटे का सर्विस अंतराल होता है। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको पूरे का पूरा 400 घंटे का सर्विस अंतराल मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। शानदार लाइटिंग, एलईडी नहीं है, हेलोजन टाइप की लाइटिंग इस ट्रैक्टर के अंदर आपको दी गई है। किसान साथियों, ये ट्रैक्टर सिंगल पीस बोनट के साथ आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो आगे से पीछे की तरफ खुलता है और इसको ऑटोमेटिक ऊपर उठाने के लिए डबल हाइड्रोलिक जैक दिए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये साइड में एक हिंज दिया गया है, इसे खींचने के बाद ये हुड ऑटोमेटिकली ऊपर उठ जाता है। किसान साथियों, अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर सत्तावन एच पी इक्कीस सौ इंजन रेटेड आरपीएम, चार सिलेंडर ईजीआर सिस्टम के साथ इंजन आता है, जो कि पैंतीस सौ बत्तीस सीसी का इंजन है। इसका बोर छियानवे एम एम और स्ट्रोक 122 एम एम है। किसान साथियों, इस ट्रैक्टर का engine 225 newton metre maximum torque produce करता है, जो कि 1100 से 1200 इंजन रेटेड आरपीएम पे निकालता है। काफ़ी अच्छा बैकअप टॉर्क इस ट्रैक्टर के अंदर दिया गया है। ये देखिए, इंजन की डिज़ाइनिंग काफ़ी अच्छे से की गई है। ईजीआर सिस्टम आता है इसमें प्रदूषण को कम करने के लिए, प्रदूषण को रिड्यूस करने के लिए। ये देखिए, यहाँ पर इसका ईजीआर या एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन सिस्टम लगा हुआ है। कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर का बॉक्स दिया गया है, जिससे आपको बार-बार कूलेंट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चार सिलेंडर के इंजन को डीजल देने के लिए माइको बॉश कंपनी का इनलाइन पंप दिया गया है और डीजल को साफ़ करने के लिए आपको डबल डीजल फिल्टर दिए गए हैं, जो कि पंप के ठीक नीचे लगे हुए हैं। किसान साथियों, इस ट्रैक्टर के अंदर आपको सूखा एयर फिल्टर मिलता है। आपकी हवा को 99% तक शुद्ध करके इंजन तक पहुंचाता है। सूखा एयर फिल्टर है, इसमें आपको तेल वगैरह डालने की अलग से कोई ज़रूरत नहीं है। बस इसकी जाली को साफ़ कीजिए और आपका काम बढ़िया से हो जाएगा। सेंसर भी लगा हुआ है, फिल्टर चोक होने पर आपको इंडिकेट कर दिया जाता है। छोटी सी स्टार्टर मोटर है, इतना बड़ा ट्रैक्टर है और छोटी सी स्टार्टर मोटर है, मतलब इसकी स्टार्टिंग काफ़ी अच्छी होने वाली है। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग दिया गया है, डबल रोड है, दोनों तरफ एक्चुएटिंग है, जिससे स्टीयर करने में काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। इसके अगले टायर आपको नौ पॉइंट पाँच चौबीस के मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी आइडल साइज़ है, काफ़ी बढ़िया साइज़ है इस ट्रैक्टर के लिए। देखिए, फ्रंट एक्सल को काफ़ी हैवी बनाया गया है।
किसान साथियों, इसके अगले हिस्से में मतलब फोर बाई फोर वाले एक्सल में, अगले एक्सल में आपको नॉर्मल रिडक्शन दिया गया है। प्लेनेटरी रिडक्शन इसके अगले हिस्से में नहीं दिया गया है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी है। आप देखिए इंजन की आगे से सपोर्ट कितनी अच्छे से कंपनी ने लगाई है। हर एक चीज़ को काफ़ी अच्छे से बढ़िया से ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। एक इसकी चीज़ ये है, इसका जो हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग का पंप है वो मुझे देखने में लग रहा है कि ये एक ही पंप है, इसमें टेंडम पंप दिया हुआ नहीं है। किसान साथियों, ये आप देखिए यहाँ पर हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग का पंप, और कमेंट करके बताइए कि क्या ये टेंडम पंप है या ये दोनों ही चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए सिंगल पंप इस ट्रैक्टर के अंदर लगा हुआ है। कृपया करके ज़रूर बताएँ। यहाँ पर ये बैटरी बॉक्स है, साइड में माउंट किया गया है। हाइड्रोलिक फिल्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा हाइड्रोलिक फिल्टर है, जिससे कि आपका कचरा हाइड्रोलिक पंप या पावर स्टीयरिंग के पंप में नहीं जाएगा। किसान साथियों, प्लेटफॉर्म एकदम सपाट है, बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील होने वाला है। अगर आप इस ट्रैक्टर को चलाओगे तो सस्पेंडेड पैडल है, ब्रेक और क्लच के जो पैडल हैं वो सस्पेंडेड हैं, ऊपर से नीचे लटके हुए। एडजस्टेबल सीट दी गई है, आगे पीछे ऊपर नीचे, और अपने वजन के हिसाब से भी आप इस सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा लीवर दिया गया है टू व्हील ड्राइव से फोर व्हील ड्राइव में कन्वर्ट करने के लिए। एक और अच्छी बात है, इसके अंदर आपको डिफरेंशियल लॉक भी मिल जाता है पिछले पहियों के लिए। अगले पहियों में तो डिफरेंशियल लॉक आता ही नहीं है फोर बाई फोर में भी, लेकिन ये इसमें पिछले पहियों में भी डिफरेंशियल लॉक की सुविधा आपको कंपनी दे रही है। क्या शानदार और दमदार लुकिंग ट्रैक्टर है। पिछले टायर आपको इसमें सोलह नौ अट्ठाईस के मिल जाते हैं। ये देखिए दूसरी साइड से ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ने के लिए आपको एक तरह की सीढ़ियाँ दी गई हैं। ये देखिए यहाँ पर क्लच का पैडल दिया गया है, ऊपर से नीचे लटका हुआ सस्पेंडेड टाइप, दबाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाला ये ट्रैक्टर। किसान साथियों, पिछले हिस्से की बात कर लेते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी ट्रैक्टर का पिछला हिस्सा, और इस ट्रैक्टर के पिछले एक्सल में आपको प्लेनेटरी गियर ड्राइव या ईपीआई रिडक्शन वाली टेक्नोलॉजी दी गई है, जो कि कितने भी हैवी काम में आपको कभी फेल होने वाली नहीं है। बहुत ही ज़्यादा रिलायबल पिछले हिस्से के लिए ईपीआई टेक्नोलॉजी या प्लेनेटरी गियर ड्राइव होती है। जीरो ग्रेसिंग पॉइंट है, पिछले हिस्से में आपको ग्रीस करने की कोई झंझट नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। इसकी हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी आपको 2200 केजी की मिलती है, जो कि एडीडीसी टाइप की है, और दो सेंसिंग पॉइंट मिलते हैं, जिससे कि हाइड्रोलिक पे लगा हुआ आपका इम्प्लीमेंट मिट्टी के अनुसार सेंस कर सके और आपकी जुताई वगैरह का काम एक समान और काफ़ी अच्छे से हो सके। डबल सेंसिंग पॉइंट आपको मिलता है। हिच आप ऊपर से नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, जैसी आपकी ट्रॉली की हाइट होगी उसके अनुसार आप हिच को एडजस्ट कर सकते हैं।
किसान साथियों, इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसके अंदर आपको पचास दशमलव तीन एच पी की 540 आरपीएम वाली पीटीओ मिलती है, जो कि अपने 540 आरपीएम 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पे प्रोड्यूस करती है। इस ट्रैक्टर के अंदर आपको फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों पीटीओ का ऑप्शन मिल जाता है। ट्रैक्टर की एसएफसी वैल्यू वगैरह की जानकारी आप इस प्लेट को पढ़कर ले सकते हैं। तो किसान साथियों, काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है, आप देख सकते हैं। ये है इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ। ये देखिए ऊपर से ट्रैक्टर की लुक, बैठकर काफ़ी ज़्यादा व्यू जो है काफ़ी अच्छा आ रहा है ट्रैक्टर का। ट्रैक्टर के ऊपर बैठने के बाद छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ इसके डैशबोर्ड वगैरह पे नहीं दी गई है। यहाँ पर आपको हॉर्न, लाइटिंग वगैरह के जो स्विच हैं वो कॉम्बो में मिल जाते हैं। और ये इसका शटल शिफ्ट का लीवर है, फॉरवर्ड और रिवर्स करने के लिए शटल शिफ्ट का गियर लीवर आपके लेफ्ट हैंड पर दिया गया है। राइट हैंड पे आपको एक्सीलेटर के लिए लीवर दिया गया है। और नीचे डैशबोर्ड पे आप देख सकते हैं एकदम सिंपल सा डैशबोर्ड है, काफ़ी अच्छा। पार्किंग, मोबाइल चार्जिंग पोर्ट और इंजन को बंद करने के लिए स्विच दिया गया है। चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन करने के लिए भी आपको स्विच मिल जाता है और एक फाइबर की पॉकेट मोबाइल वगैरह रखने के लिए मिल जाती है। किसान साथियों, अगर इसकी क्लच की बात की जाए तो इसका जो क्लच है वो डायफ्राम टेक्नोलॉजी का क्लच है। बड़ा डायफ्राम है, 306 सेंटीमीटर का, काफ़ी बड़ा है, जो कि दबाने में काफ़ी ज़्यादा आसान है और एक्यूरेट है। अगर इसके गियर की बात की जाए तो इसके अंदर 15 गियर आगे जाने के लिए, 15 गियर पीछे जाने के लिए फुल सिंक्रोमेश टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, जो कि शटल शिफ्ट का सेपरेट लीवर दिया गया है। मतलब low high medium one two three four five, पंद्रह गियर हो गए आगे जाने के लिए। और शटल शिफ्ट का उपयोग करने से आप पंद्रह स्पीड में आगे और पंद्रह स्पीड में पीछे जा सकते हैं। ये है यहाँ पर इसका पीटीओ का लीवर फॉरवर्ड और रिवर्स पीटीओ इंगेज करने के लिए। यहाँ पर आपको पीटीओ का सेपरेट क्लच मिल जाता है, मतलब डबल क्लच। पीटीओ के लिए इस ट्रैक्टर में आपको अलग से क्लच दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी तकनीक आजकल ज़्यादातर सभी कंपनियां देने लगी हैं। ये देखिए नीचे पीटीओ क्लच आगे करने पर आपको इंगेज हो जाता है। काफ़ी अच्छा गियर सिस्टम और आपकी जो रीच है गियर लीवर्स तक पहुंचने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और पैडल सस्पेंडेड होने के कारण ट्रैक्टर की जो कंफर्ट वैल्यू है या कंफर्ट लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। राइट हैंड साइड पे ही आपको पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर मिल जाते हैं आपके 2200 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए।
एडीडीसी टाइप की है, गियर लीवर की आप पोजीशन देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से दी गई है। की स्विच आपको साइड में लगाने के लिए होल दिया गया है, जैसे कारों में साइड में लगती है। ये शटल शिफ्ट का गियर है, जैसा कि मैंने आपको बताया। आगे करने पर फॉरवर्ड की तरफ आपको 15 स्पीड मिलते हैं, आप पीछे गियर कोई भी चूज़ कर सकते हैं। और जिस स्पीड में आप आगे जा रहे हैं सेम उसी स्पीड में शटल शिफ्ट वाले गियर लीवर को पीछे करने पर उसी स्पीड में आप पीछे जाएंगे। इस ट्रैक्टर की फॉरवर्ड स्पीड, आगे की स्पीड एक दशमलव सात एक किलोमीटर प्रति घंटे से तैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है और पीछे की स्पीड एक दशमलव छः नौ किलोमीटर प्रति घंटे से तैंतीस दशमलव दो तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। किसान साथियों, ये ट्रैक्टर दस लाख पच्चीस हज़ार में ऑन रोड आप खरीद सकते हैं, टॉप मॉडल ट्रैक्टर है। किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।